तो दोस्तों, रामदेव जी के दर्शन करने के बाद हम आ गए Ravsariya mataji के मंदिर। कुछ लोग Ravsariya mataji बोलते हैं, कुछ बायासा बोलते हैं। तो ये रामदेवरा से थोड़ा ही दूर पश्चिम दिशा की ओर एक तालाब की पाल पर है। ये माता जी का मंदिर है। जो भी Ravsariya mataji या बाया जी पूजते हैं वो इस जगह के प्रसाद अवश्य करते हैं। तो हम भी गए और वहाँ जाके प्रसाद की और परिक्रमा लगाई। तो कहते हैं कि जिस समय बादशाह को प्रसाद दिया था उस समय बाबा रामदेव जी खुद ने यहाँ पर बुलाया था बायासा को, और उसी दिन से ये स्थान है यहाँ पर। तो ये है निज मंदिर। और इसके बाद हम आ गए Dali Bai ki Jaal या jalokha बोलते हैं, जो कि रामदेवरा से तीन किलोमीटर दूर है, बीकानेर हाईवे पे। ये डाली बाई के मिलने का स्थान। तो प्रथम बार रामदेव जी महाराज को डाली बाई यहीं पर मिले थे, इसी जाल के वृक्ष के पास, इसीलिए ये पूजनीय है और सभी लोग यहाँ आके ही जाते हैं। तो ये है Dali Bai ki Jaal या jalokha बोलते हैं इसको। और ये है बाबा रामदेव जी महाराज का छोटा सा मंदिर बना हुआ जाल के पीछे ही, ये देख लीजिए। जय बाबा रामदेव जी, डाली बाई और सुगना बाई। ये माता जी का निज मंदिर है डाली बाई का। और यही है वो स्थान जहाँ पर डाली बाई रामदेव जी महाराज को पहली बार मिले थे छोटी अवस्था में। और यहाँ से डाली बाई को ले गए घर और पालन पोषण उन्होंने ही किया। डाली बाई रामदेव जी महाराज की मुँह बोली बहन थी। तो हमने भी मंदिर की परिक्रमा कर ली है, प्रसाद चढ़ा दिया है। और, और ये यहाँ पर काना राम बना रहे वीडियो, पुलिस चौकी का बोर्ड लगा हुआ है उसके पास में बैठ के। और बाकी साथी भी इधर उधर मूलाराम ठाकराराम वगैरह सब घूम रहे हैं। ये मूलाराम खड़े हैं और ठाकर राम तो शायद यहाँ पर नहीं है, कहीं और चले गए। तो दोस्तों, रामदेवरा यात्रा संबंधी ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। और मेरे चैनल पर नहीं हो चैनल की सदस्यता लेके घंटी का बटन अवश्य दबा देना, तो आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे मिले पहले मिलेगी। मिलेंगे एक और न्यू वीडियो के साथ। आप सभी को राम राम, नमस्कार, खमागणी, जय श्री कृष्णा और जय श्री राम। ये है बांकना हनुमान जी का मंदिर। इसके बाद हम हनुमान जी के दर्शन किए।